सब्सक्राइब कीजिए नीचे दिए गए रेड बटन से और बाद में बेल आइकन दबाएँ हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों, West Bengal Postal Circle में ग्रामीण डाक सेवक यानी कि GDS के लिए पाँच हज़ार सात सौ अठहत्तर वैकेंसी निकली है। इसमें क्वालिफिकेशन आपको टेंथ पास चाहिए और रिटन एग्जाम और इंटरव्यू के माध्यम से सिलेक्शन होगा। अप्लाई इसमें आप ऑनलाइन तरीके से अप्लाई कर सकते हैं और इसकी लास्ट डेट ऑनलाइन करने की चार पाँच दो हज़ार अट्ठारह है। पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखें। उसके बाद वैकेंसी देख लेते हैं। इसमें GDS पोस्ट के लिए टोटल पाँच हज़ार सात सौ अठहत्तर है, ये मैंने आपको पहले भी बताया है। ओबीसी कैटेगरी के लिए तेरह सौ अट्ठाईस पोस्ट है, पीएचएचएच के लिए छियासी पोस्ट है, पीएचओएच के लिए तिरासी पोस्ट है, पीएचवीएच के लिए इक्यावन पोस्ट है और एससी के लिए ग्यारह सौ चौरासी पोस्ट है, एसटी के लिए दो सौ छियासी पोस्ट है और यूआर के लिए दो हज़ार सात सौ साठ पोस्ट है। तो टोटल इसी तरह पाँच हज़ार सात सौ अठहत्तर है। इसके बाद में क्वालिफिकेशन देख लेते हैं। अप्लाई करने से पहले आपको क्वालिफिकेशन देखना ज़रूरी होता है। इसके लिए आपको टेंथ या इसके बराबर पास होना अनिवार्य है। एज देख लेते हैं। एज कम से कम अप्लाई करने के लिए अट्ठारह साल होनी चाहिए और ज़्यादा से ज़्यादा सत्ताईस ईयर्स, इससे ज़्यादा एज होनी नहीं चाहिए। एज में छूट देख लेते हैं। एससी या एसटी कैटेगरी के लिए पाँच साल की छूट है और ओबीसी के लिए तीन साल की छूट है। पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के लिए दस साल की छूट है। उसके बाद में एप्लीकेशन फ़ीस देख लेते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस को आपको ऑनलाइन जमा करनी है। इसकी जनरल या ओबीसी कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए सौ रुपये एप्लीकेशन फ़ीस है और SC, ST, E ex serviceman, PWD candidates के लिए कोई फ़ीस नहीं है, यानी कि नील है। पे स्केल देख लेते हैं। इसमें जो कैंडिडेट सेलेक्ट होंगे GDS की पोस्ट पे उन्हें इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये सैलरी दी जाएगी लेवल थ्री के अंतर्गत। अप्लाई ऑनलाइन करने के लिए आपको इसकी official website A P post dot in slash G D S online पर जाना होगा। उसके बाद आप वहां पर देख सकते हैं होम पेज पर सेंटर में ही लिखा हुआ है apply online is active for Telangana circle और वेस्ट बंगाल सर्कल, दोनों के लिए एक्टिव है। तेलंगाना के लिए आप नौ चार दो हज़ार अट्ठारह से अप्लाई कर सकते हैं और वेस्ट बंगाल के लिए चार पाँच से शुरू हो रहा है अप्लाई करने के लिए। अप्लाई ऑनलाइन करने के लिए आपको इधर लेफ्ट साइड में क्विक लिंक सेक्शन है। क्विक लिंक सेक्शन में रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आपने इस पर पहले से रजिस्ट्रेशन नहीं किया हुआ है तो आपको रजिस्ट्रेशन करना है। अगर आपने पहले से रजिस्टर किया है तो अप्लाई ऑनलाइन लिंक पर क्लिक करना है। अप्लाई ऑनलाइन लिंक पर क्लिक करने के बाद एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। न्यू पेज ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन कंप्लीट दिखा रहा है। अगर हमने पहले से रजिस्ट्रेशन किया है तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डलेगा और सबमिट करना होगा और आप फिर ऑनलाइन application form भर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको इस रिक्रूटमेंट के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए जैसे कि age, qualification, computer knowledge, residence और how to apply, तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। आप वहां से इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जिसके अंदर पूरी जानकारी है। और अप्लाई ऑनलाइन का लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से डायरेक्ट अप्लाई ऑनलाइन कर सकते हैं।